अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे जी। आज हम बना रहे हैं बहुत ही simple easy to cook recipe. और जी ये है सुबह का नाश्ता और ये है pizza Omelette. मेरे घर में ये बनता है सैटरडे एंड संडे को और आप सब इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होप सो आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये बहुत मज़े से बनता है और बहुत ही जल्दी बनता है। ठीक है, तो देखते हैं क्या है इसकी रेसिपी, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी हमें चाहिए दो अंडे। इसमें मैं दो अंडे ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। हम अंडे लेंगे और उसे अच्छे से बीट कर लेंगे। बीट करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जी लाल मिर्च वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें इसमें। और जी इसमें जाएगा वन टेबल स्पून क्रीम। मैंने फ़्रेश क्रीम यूज़ की है तो और मेरी क्रीम फ्रीज थी इसलिए मुझे बीट करने में थोड़ा टाइम लगा। आप लोग रूम टेम्परेचर पे क्रीम लेंगे तो वो अच्छे से फ़ौरन बीट हो जाएगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून चिली सॉस। ये भी अपने टेस्ट के हिसाब से, अगर आपको स्पाइसी अच्छा लगता है तो इसे आप बढ़ा सकते हैं। और साथ ही इसमें ऐड करेंगे जी वन टेबल स्पून अच्छे से हीप्ड पिज़्ज़ा सॉस। उसके बाद हम इसे अच्छे से बीट करेंगे ताकि कोई भी लम्स अंदर ना रहे। और पिज़्ज़ा सॉस का भी ये है कि आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब जी मैंने लिया है टू टेबल स्पून ऑयल के और उसे गर्म कर लिया है। जब ऑयल आपका गर्म हो जाए इसमें हम ऐड कर देंगे जी एग। हमने फ्लेम को लो ही रखना है क्योंकि आपको पता है एग फ़ौरन कुक हो जाता है, इसलिए हमें फ्लेम को लो रखना है। जब ये एक तरफ से आपको लगे कि ये इसकी बेस बिल्कुल हल्की हल्की कुक हो गई है तो हम इसमें ऐड करेंगे जी अनियन। मैंने अनियन रिंग्स में काटा है, आप किसी भी शेप में काट के इसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे अनियन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है तो मैंने अनियन थोड़े सा ज़्यादा ऐड किया है। इसके बाद इसमें मैंने ऐड की ग्रीन चिली, हरी मिर्च, वो भी आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। फिर इसमें ऐड किया है मैंने शिमला मिर्च। अच्छी तरह से पूरे एग पे आपने शिमला मिर्च को एडजस्ट करना है। ठीक है जी। इसके बाद इसके अंदर डाला है मैंने हरा धनिया वन टेबल स्पून। उसके बाद इसमें मैंने ऐड किए हैं ऑलिव्स। मुझे ग्रीन वाले ऑलिव्स पसंद है, अगर आपको आपके पास ब्लैक ऑलिव्स हैं और ब्लैक पसंद है तो आप ब्लैक ऑलिव्स भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद जी हमने इसमें डालेंगे चीज़। मैं यूज़ कर रही हूँ चेडर चीज़, आप इसमें मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हैं और चेडर और मोज़रेला दोनों को एक साथ मिक्स करके भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं।
जिस तरह हम पिज़्ज़ा में ऐड करते हैं। जब हम अच्छी तरह इसमें चीज़ ऐड हो जाएगा तो हम इसे कवर करेंगे जी फाइव मिनट्स के लिए लो फ्लेम पे, ताकि ये अच्छी तरह हमारा चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाए। फाइव मिनट्स बाद हमारा Pizza Omelette रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जी केचप। आप केचप के साथ मायो भी ऐड कर सकते हैं। केचप से इसका फ्लेवर बहुत मज़े का लगता है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद होता है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे जी अपने प्लेटर में और ये बहुत आराम से हमारी प्लेटर में डिश आउट हो गया है। जी, ये बहुत मज़े का बनता है।
इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे प्लीज़ बताइएगा कि आपको कैसी लगी मेरी ये recipe. Please do subscribe my channel, like and share my video. Thank you so much.